नमस्कार बच्चों, आज हम चर्चा कर रहे हैं कक्षा बारहवीं का जो सेकंड चैप्टर है, पुष्पीय पौधों में लैंगिक जनन या पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन, sexual reproduction in flowering plants. इसके अंतर्गत हमने जो पॉलिनेशन है उसके बारे में चर्चा कर रहे थे। इसमें हमने एनिमोफिली और हाइड्रोफिली जो कि क्रॉस पॉलिनेशन का एक एग्जाम्पल है वो हमने देखा है। आज हम जो चर्चा करने वाले हैं वो जूफिली या जंतुफिली के, के बारे में बात करते हैं। नाम से पता चल रहा है जूफिली या जंतुफिली, तो परागण का वो प्रकार जिसके अंतर्गत जो एनिमल्स होंगे उनके द्वारा पॉलिनेशन किया जाएगा या पॉलिनेटिंग एजेंसी जो होगी वो कौन होंगे, जंतु होंगे। तो इसे परागण को हम क्या बोलेंगे, जूफिली कहते हैं। तो हमने किस प्रकार से लिखने का प्रयास किया है कि परागण का वह प्रकार जिसमें परागकण विभिन्न प्रकार के जंतुओं द्वारा नर पुष्प के परागकोश से मादा पुष्प की वृत्तिकाग्र तक पहुंचाए जाते हैं, वो क्या कहलाता है, जंतु परागण कहलाता है। इसको भी हमने अलग अलग प्रकार से डिवाइड किया हुआ है जंतुओं के आधार पर कि किस कौन से जंतु जो है वो पॉलिनेशन कर रहे हैं, तो उस आधार पर हम इसे कैटेगराइज कर सकते हैं। फर्स्ट हम बताएं कीट परागण, इसको बोलते हैं Entomophily या इंसेक्ट के द्वारा पॉलिनेशन होना। तो जो एंजियोस्पर्म होते हैं उसमें लगभग लगभग इसकी 80% प्रजातियों के अंदर इंसेक्ट के माध्यम से ही पॉलिनेशन होता है, कीटों के माध्यम से ही परागण की प्रक्रिया होती है। सेकंड जो आता है वो पक्षी परागण, पक्षियों के माध्यम से ही परागण की प्रक्रिया होती है जिसको ऑर्निथोफिली कहा जाता है। थर्ड जो आता है वो चमगादड़ के द्वारा परागण, जिसको बोलते हैं हम चेरप्टेरोफिली बोला जाता है। तो जो बेट होती है, चमगादड़ होती है, उसके माध्यम से भी पॉलिनेशन की प्रक्रिया की जाती है। और लास्ट में हम जो अध्ययन करेंगे वो घोंघों के द्वारा, स्नेल के द्वारा जो पॉलिनेशन होता है उसके बारे में बात करेंगे, उसे हम बोलेंगे बेलाकोफिली कहा जाता है। तो आज हम जो चर्चा कर रहे हैं, जो लेक्चर है आपका, वो कीट परागण पर है और Entomophily के ऊपर है, और इसके कुछ एग्जाम्पल्स हम लेंगे किस प्रकार से इंसेक्ट के द्वारा पॉलिनेशन की प्रोसेस की जाती है। कुछ स्पेशल एग्जाम्पल हम इसके अंदर देखेंगे। तो कीट परागण या Entomophily वह परागण जिसमें परागकण कीटों द्वारा नर पुष्प से मादा पुष्प तक पहुंचाए जाते हैं, वो क्या कहलाता है, Entomophily कहलाता है या कीट परागण कहलाता है। ठीक है, तो कीट परागण के लिए आवश्यक हो जाता है कि कीट पुष्पों तक या पौधों तक आए। इसके लिए जो पौधे होंगे वो अपने आप को अनुकूलित करते हैं, कुछ एडाप्टेशन उनके अंदर होता है जिससे कीट इनकी ओर आकर्षित होते हैं। तो हमने कुछ एडाप्टेशन यहाँ पर लिखा है। कीट परागण हेतु पादपों में अनुकूलन। सबसे पहले हमने बात करी कलर की, रंग। तो पुष्पीय पौधों में जिनमें कीट परागण होता है उन पौधों के जो पुष्प होते हैं बड़े ही रंगीन होते हैं, चटक रंग वाले होते हैं, जिस कारण से कीट इनकी ओर आकर्षित होते हैं। विशेष करके इनका जो कोरोलर पोर्शन होता है, जो चक्र होता है, वो रंगीन होता है। लेकिन बहुत सारे पौधों के अंदर हमको अनुकूलन के अंतर्गत ये देखने को मिलेगा कि इनके जो सेपल्स होंगे, जो सामान्यतः पौधों में हमें हरे कलर के दिखाई देते हैं, वो भी कलर्ड यहाँ पर देखने को मिलते हैं कुछ पौधों के अंदर। और कुछ पौधों में जो ब्रेड्स होती है वो भी कलर्ड हमको देखने को मिलेगी। यहाँ तक कि इसका जो एंड्रोसियम है, जिसमें हम पुंकेसर की बात करें, वो भी कलर्ड हो जाते हैं। और कुछ पौधों के अंदर तो जो पत्तियाँ होती है वो भी कलर्ड होती है, इस कारण से जो इंसेक्ट्स होंगे वो इनकी ओर आकर्षित होंगे। और जब पुष्पों पर कीट बैठेंगे तो वो क्रॉस Pollination या परपरागण करेंगे। उसके बाद सेकंड आता है नेक्टर। तो नेक्टर एक मीठा पेय पदार्थ होता है, थोड़ा सा फूलों के अंदर ये बनाया जाता है नेक्टर ग्रंथियों के द्वारा, ग्लैंड्स के द्वारा, जो कीटों का मुख्य भोजन होता है। कीट इनको खाने के लिए, भोजन प्राप्त करने के लिए पुष्पों पर आते हैं। तो पुष्प अपने अंदर इन नेक्टर का निर्माण करते हैं, इन मकरंद जिसको बोला जाता है इसका निर्माण करेंगे। तो ये इसकी ओवेरी के रीजन में होगा, पेटल्स में होगा, सेपल्स में भी, सेपल्स में जो ग्रंथियाँ होगी वहाँ पर भी पुष्पों के अंदर हमको नेक्टर मिलेगा, मकरंद मिलेगा। और कुछ पत्तियों के अंदर भी नेक्टर का निर्माण होता है, मीठा पदार्थ इसमें निर्मित होता है। तो इसे लेने के लिए जब कीट इन पौधों के पास में आते हैं तो वो क्रॉस Pollination कर देते हैं। उसके बाद में आता है सेंट। तो सेंट या हम बोले महक या सुगंध, तो जो पुष्प होंगे उनमें तीव्र महक होती है, तीव्र महक इनके द्वारा उत्पन्न की जाती है, जिसलिए जो कीट होंगे वो इनकी ओर आकर्षित होंगे। जो रात्रिकालीन पुष्प होते हैं जिनका रंग सामान्यतः सफ़ेद होता है, रात्रिकालीन खिलने वाले जो पुष्प होते हैं उनका रंग सफ़ेद होता है, तो इनके अंदर तीव्र सुगंध उत्पन्न की जाती है जिससे कीट इनकी ओर आकर्षित होते हैं। तो ये कुछ एडाप्टेशन है। इसी के साथ साथ में यदि जिन पौधों के अंदर जो पुष्प छोटे होंगे तो वो बंच के रूप में एकत्रित हो जाएंगे, गुच्छों के रूप में एकत्रित हो जाएंगे, तो ये और आकर्षक लगना, लगने लगते हैं, तो इसलिए भी कीट इनकी ओर आकर्षित होते हैं। तो ये कुछ एडाप्टेशन है पौधों के अंतर्गत जिसके माध्यम से ये इंसेक्ट्स को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। तो हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, कुछ उदाहरण देखते हैं कि किस प्रकार से इंसेक्ट के द्वारा Pollination की प्रक्रिया होती है। तो हम सबसे पहले इसका एक एग्जाम्पल लें। एग्जाम्पल हम देखते हैं साल्विया के अंदर, इंसेक्ट Pollination इन साल्विया। तो साल्विया का जो पौधा होता है वो लेबेटी फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है। तो ये कैसा होता है, लेबेटी फैमिली से बिलोंग करता है और इसमें पांच आ, आपके कोरोला या पेटल्स देखने को मिलेंगे, जिसमें से तीन पेटल्स नीचे की ओर होंगे और दो पेटल्स ऊपर की ओर होंगे। तो हम इसका एक डायग्राम बनाएं, उसके बाद में इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो ये पुष्प कुछ इस प्रकार से होता है।
इस प्रकार से हमने इसका पुष्प बनाया है। तो ऊपर की ओर जो होगा ये दो पेटल्स आपस में फ्यूज होकर इस प्रकार से एक हुक लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। ये कहलाता है हुक लाइक स्ट्रक्चर बनाया, जिसको हम लीप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? होस्ट बोलते हैं। तो हम बोलेंगे द्विओष्ठी प्रकार का ये पुष्प होता है। इसमें अपर लिप और लोअर लिप, ऊपर का होस्ट, ऊपरी होस्ट और निचला होस्ट, तो ये कहलाता है आपका अपर लिप। और ये वाला जो होगा वो क्या कहलाएगा? लोअर लिप कहलाता है। ठीक है, तो ये वास्तव में क्या है, इसके जो पेटल्स होते हैं वो मॉडिफाई हो चुके होते हैं। तो लोअर लिप जो होता है वो तीन पेटल से मिलकर बना होता है और अपर लिप जो होता है वो दो पेटल से मिलकर बना होता है। इसमें इसका हम ग्रीन कलर से यहाँ पर इसकी ओवरी ड्रा कर रहे हैं और इसमें इसका ये जो है इसमें लॉन्ग गाइनोसियम पाया जाता है। इसमें लॉन्ग लंबी गाइनोसियम आपको देखने को मिलेगी जो कि अपर लिप के ऊपर या अपर लिप जो होगा वहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये होता है इसका स्टिग्मा, ये होगा स्टाइल और ये पोर्शन जो होगा वो होगा इसकी ओवेरी। ठीक है, इसका जो एंड्रोसियम होता है उसमें दो पुंकेसर पाए जाते हैं और प्रत्येक पुंकेसर जो होता है वो बाइलोब्ड होता है। और इसकी एक विशेषता होती है, हम इसको अलग कलर से ड्रा करें। इसमें जो फिलामेंट होता है, यह सामान्यतः यदि हम देखें तो पुंकेसर में क्या होगा कि बाइलोब्ड पुंकेसर है तो इस प्रकार से पुंकेसर होते हैं और ये इसका फिलामेंट होता है। ठीक है, ये इस प्रकार से इसका फिलामेंट होता है और ये बीच में दोनों लोब्स जो होते हैं वो कनेक्टिव के द्वारा आपस में जुड़े हुए होते हैं। तो कनेक्टिव से दोनों लोब कैसे होते हैं, पास पास जुड़े हुए होते हैं। पर यहाँ पर थोड़ा सा क्या होगा कि ये कनेक्टिव थोड़ा सा लंबी हो जाती है, तो जो लोब होंगी, जैसा ये तो फिलामेंट हो गया और कनेक्टिव कैसी हो जाएगी, दूर हो जाएगी इस प्रकार से। तो दोनों लोब कैसे हो जाएंगे, सेपरेट हो जाएंगे। तो इस प्रकार का जो एंथर होगा, सॉरी जो स्टेमन होगा, वो आपको इस साल्विया प्लांट के अंदर या साल्विया फ्लावर के अंदर देखने को मिलता है। तो हम इसका डायग्राम यहाँ ड्रा करें। इसमें छोटा सा फिलामेंट होगा और उसी के साथ में इस प्रकार से दो ये, अ, लोब होंगे दो लोब आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसमें ये क्या हो गया, ये क्या है, फिलामेंट है, और ये वाला जो पोर्शन है ये लंबा सा हमने बनाया, हमने यहाँ पर ड्रा किया है, ये क्या है, कनेक्टिव है, संयोजी है, जो कि कैसी होती है, स्टेराइल होती है ना। और ये जो होगा ऊपर वाला जो लोब होगा एंथर लोब, ये फर्टाइल एंथर लोब होगा, फर्टाइल एंथर लोब। और नीचे वाला जो लोब होगा वो कैसा होगा, स्टेराइल, ये नीचे वाला स्टेराइल एंथर लोब होगा। तो इस प्रकार से हमने इसमें क्या देखा कि जो साल्विया का पौधा होता है उसका जो पुष्प होगा वो कैसा होगा, उसके जो पेटल्स होते हैं या कोरोला होता है वो दो होस्ट बनाता है। ऊपर की ओर जो अपर लिप जो होगा वो दो पेटल से मिलकर बना होता है और लोअर लिप जो होता है वो तीन पेटल से मिलकर बना होता है। इसमें जो एंड्रोसियम सॉरी जो गाइनोसियम है उसमें लॉन्ग आपको स्टाइल देखने को मिलेगी और अपर लिप तक ये पहुंची हुई रहती है। और जो एंड्रोसियम वाला पोर्शन होता है इसमें जो स्टेमन होता है वो बाइलोब्ड स्टेमन है, लेकिन इसकी कनेक्टिव कैसी हो जाती है, बड़ी हो जाती है और दोनों लोब सेपरेट हो जाते हैं। और दोनों लोब की विशेषता होती है कि एक लोब जो होता है वो कैसा होगा, उर्वर होगा, फर्टाइल होगा, और जो दूसरा लोब होता है वो कैसा होता है, स्टेराइल होता है या बंद प्रकार का होता है। तो ये वाला जो लोब होगा जो फर्टाइल है वो गैमेट का निर्माण करेगा। नर युग्मक या पॉलन ग्रेन का जो निर्माण है वो इस फर्टाइल लोब में होगा, और जबकि जो स्टेराइल लोब है वो पॉलन ग्रेन का निर्माण नहीं करता है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका पुष्प का के अंदर जो अंग होते हैं, भाग होते हैं, वो अरेंज होते हैं। इसकी एक और विशेषता होती है कि इसमें जो पुंकेसर है वो पहले परिपक्व हो जाता है, ठीक है। प्रो प्रोटेंड्रस प्रकार का इसमें स्थिति पाई जाती है, जिसमें इसका जो गाइनोशियम है वो बाद में परिपक्व होता है और एंड्रोशियम क्या होता है, पहले परिपक्व हो जाता है। तो जब कोई इंसेक्ट यहाँ पर आएगा, जब कोई इंसेक्ट इस प्लांट पर आएगा, इस फ्लावर पर आएगा, तो यहाँ पर क्या होता है, इसकी नेक्टर्स पाई जाती है, मीठा पदार्थ यहाँ पर जमा होता है ना, जिसको हम नेक्टर्स नेक्टर कहेंगे। तो जब कोई इंसेक्ट यहाँ पर आकर बैठता है, तो जैसे ही इस पर आकर बैठेगा इंसेक्ट, तो ये जो कनेक्टिव है वो किसी करेगी, लीवर का काम करेगी, ठीक है। क्या काम करेगी, लीवर का काम करेगी। तो जैसे ही कोई इंसेक्ट यहाँ पर आकर बैठता है तो ये लीवर नीचे की ओर आ जाएगा। तो जो पुंकेसर है, पुंकेसर का जो फर्टाइल लोब है वो इंसेक्ट मतलब उसके जो पॉलन ग्रेन है वो झड़कर इंसेक्ट के पंखों पर, उसकी बॉडी के ऊपर आ जाएंगे ना। तो कुछ इस प्रकार से स्थिति बन जाएगी। मतलब जब इंसेक्ट यहाँ पर आके बैठा, यदि हम इसको इस प्रकार से बताएं, इंसेक्ट आकर यहाँ पर बैठेगा तो ये जो लोब है ये कनेक्टिव क्या करेगी, एक इस प्रकार से लीवर का काम करेगी और जो लोब होगा वो इसके संपर्क में आ जाएगा। ठीक है, लोब जो है फर्टाइल लोब है वो इसके संपर्क में आ जाएगा और जो पॉलन ग्रेन है, जो पॉलन ग्रेन इसमें भरे हुए हैं वो इसके पंखों पर, बॉडी के ऊपर इस प्रकार से चिपक जाएंगे। हमने क्या बताया कि इसमें पुंकेसर पहले परिपक्व हो जाता है, तो अभी तक क्या हुआ था इसमें जो गाइनोसियम का पोर्शन है वो मैच्योर नहीं हुआ था, इसकी जो स्टिग्मा है वो जो पॉलन ग्रेन को रिसीव करने के लिए परिपक्व नहीं हुई है। तो जब इंसेक्ट यहाँ से जाकर दूसरे पुष्प पर जाएगा, ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से हम डायग्राम इसका एक और ड्रा करते हैं। इस प्रकार हम इसको बनाएं। तो ये पोर्शन जो होगा, अब क्या होगा कि इसकी जो स्टिग्मा है वो बाइफर्केट है इस प्रकार से और ये परिपक्व हो जाएगी। पहली स्थिति में क्या था, पुंकेसर जो था वो परिपक्व हुआ था। दूसरा जो पुष्प है हम किसमें उसमें बता रहे हैं कि जो स्टिग्मा है या जो गाइनोशियम वाला पोर्शन है वो परिपक्व हो चुका है और उसका जो स्टेमन है वो कुछ इस प्रकार से हम बताएं इसको, उससे जो परागकण है वो पूरे झड़ चुके हैं, इससे परागकण पूरे झड़ गए हैं। इसको हम थोड़ा इधर करें। तो इस प्रकार से ये जो अपर लिप है उससे ये बाहर हो जाएगी ना, स्टिग्मा इससे बाहर की ओर आ जाएगी जब परिपक्व हो जाएगी तब। जब इंसेक्ट यहाँ पर आता है नेक्टर कलेक्ट करने के लिए, जब कीट यहाँ पर आएगा नेक्टर को कलेक्ट करने के लिए, तो क्या होगा, जैसे ये कीट आया तो इसके, इसके जो पंखों पर पॉलन ग्रेन थे, इसके जो पंखों पर परागकण थे, वो परागकण कहाँ ट्रांसफ़र हो जाएंगे, इस स्टिग्मा पर ट्रांसफ़र हो जाएंगे, वृत्तिकाग्र पर स्थानांतरित हो जाएंगे। तो इस प्रकार से यहाँ क्रॉस Pollination हो जाएगा ना। तो ये होता है आपका साल्विया में किस प्रकार से क्रॉस Pollination की प्रक्रिया होती है और वो किसके माध्यम से हो रही है, इंसेक्ट के माध्यम से हो रही है, कीट के माध्यम से हो रही है ना। तो हमने आज जो एग्जाम्पल देखा आपका साल्विया में इंसेक्ट Pollination, उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा। और आपको याद रखना है इसमें कि जो साल्विया पौधा है वो लेबेटी फैमिली से बिलोंग करता है। इसमें जो एडाप्टेशन हमको देखने को मिलता है इसके कोरोला रीजन में पेटल्स जो होते हैं वो लिप लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं, अपर लिप और लोअर लिप। इसका जो एंड्रोशियम होता है उसका जो पुंकेसर होगा वो पुंकेसर बाइलोब्ड होते हैं, लेकिन इसकी जो कनेक्टिव होती है या संयोजी होती है वो बड़ी हो जाती है, जिससे दोनों लोब कैसे हो जाते हैं, दूर दूर हो जाते हैं। इसमें जो अपर लोब होगा, अपर लोब होगा वो कैसा होता है, फर्टाइल होता है, और जो लोअर लोब होता है वो कैसा होता है, स्टराइल होता है। और इसमें जो पुंकेसर होगा वो पहले परिपक्व हो जाता है। ठीक है, तो ये आपका साल्विया के अंदर किस प्रकार से इंसेक्ट Pollination हुआ है वो हमने आज चर्चा की है।